हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं यूज़ करने वाली देखिए इस तरीके से चमकीली पुरानी साड़ी का। आपके पास कोई पुराना दुपट्टा है, कोई चमकीली साड़ी पड़ी है, माता की चुन्नी पड़ी है पुरानी, वो आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से साड़ी है। सबसे पहले मैं इसमें से पीसेस कट कर लेती हूँ, फिर आपको बताती हूँ कि कैसे बनाना है। तो देखिए हम बनाने वाले हैं ये प्यारा सा स्टोरेज बैग। तो बहुत ही सिंपल और इजी तरीके से मैंने इसे बनाया और देखिए कितना प्यारा इसका डिज़ाइन लग रहा है। तो एक साड़ी में से आप इस तरीके के बहुत सारे स्टोरेज बैग बना सकते हैं और अपने कपड़ों को स्टोर करके रख सकते हैं। तो बहुत ही सिंपल और इजी तरीका है इसे बनाने का। बिल्कुल नए तरीके से मैं आपको इसे बताने वाली हूँ। तो चलिए बिना डिले किए हम आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए साड़ी में से मैंने कट कर लिए इस तरीके से पीसेस। इसके मेज़रमेंट आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, 17 इंच इस तरीके से है। एक मैंने बॉर्डर वाला पीस लिया है और एक मैंने प्लेन पीस कट किया है। तो ये जो सिंपल नेट वाली साड़ी होती है वो साड़ी है, इसलिए एक पीस लाइनिंग का रखा है नीचे और साड़ी के नीचे भी मैंने एक पीस लाइनिंग का रखा है। अब इन सारे पीसेस को हमें इकट्ठे पिनअप करना है और उसके बाद हम इसे सिलाई लगा के क्विल्ट कर लेंगे। इससे हमारे पास सिंगल पीस देखिए इस तरीके से रेडी हो जाएगा। तो ये हो गया हमारे पास रेडी। सेम ऐसे ही मैंने जो दूसरा पीस कट किया था साड़ी में से प्लेन वाला, उसे भी रेडी कर लिया है। तो दोनों पीसेस देखिए हमारे इस तरीके से रेडी हो गए हैं। अब हम इसके लिए साइड बनाते हैं। तो साइड बनाने के लिए भी सेम नीचे लाइनिंग, बीच में राइस बैग डाल के मैंने इस तरीके से इस पीस को रेडी कर लिया है। इसकी मेज़रमेंट भी आपको बता देती हूँ। ये मैंने लिया है एट इंच और इसकी लंबाई मैंने लिया फोर्टी सेवन इंच पूरा लंबाई में। अब हमें करना क्या है, हमें इसके ऊपर लगानी है ज़िप। तो ज़िप लगाने के लिए हमें यहाँ से कट लगाना है 1.5 इंच पे और 1.5 इंच पे कट लगाते हुए हम इसे पूरा पूरा लंबाई में हम इस पे 1.5 इंच पे पहले निशान लगा लेंगे पूरी लंबी पट्टी पे। उसके बाद हम इसे कट करके अलग कर लेंगे। अब इसे कट करके अलग कर लीजिए। इसके बीच में हम इंसर्ट करेंगे ज़िप। तो इतनी ही लेंथ की हमें ज़िपर भी चाहिए। तो ये मैंने ज़िप ले ली। इसमें रनर मैंने इंसर्ट किए हुए हैं दोनों। आप चाहें तो बाद में भी रनर इंसर्ट कर सकते हैं। सीधी तरफ रखनी है अंदर की तरफ, पूरा लंबाई में रखते हुए आपको इस पर सिलाई लगा लेनी है एंड तक। तो ये हमारी सिलाई लग गई। उसके बाद आपको इसे पलटना है और इसको पलटते हुए आपको इसके ऊपर टॉप स्टिच लगा लेना है। अब दूसरी तरफ जो हमने कट करके अलग किया था उसे भी हम ज्वाइन कर लेंगे। तो इसे पलटते हुए रखना है इसके ऊपर और पूरा लंबाई में आपको सिलाई लगा लेनी है कॉर्नर तक। उसके बाद इसे भी पलटते हुए आपको इस पर टॉप स्टिच लगा लेना है। तो ये हमारी साइड वाली पट्टी देखिए रेडी हो गई है। अब हमें एक और पीस लेना है जो हमें बैक की तरफ ज्वाइन करना है। तो उसके लिए मैंने एक और क्विल्टेड पीस लिया है।
इसके मेज़रमेंट बता देती हूँ। इसमें भी बीच में राइस बैग डाल के मैंने इसे रेडी किया हुआ है। इसकी मेज़रमेंट है सेवनटीन इंच और ऐसे है ये एट इंच। इस पट्टी को हमें ये ज़िप वाली पट्टी के साथ जॉइन करना है। तो इसे हम रखेंगे सीधी तरफ़ अंदर की तरफ़ रखते हुए और ऊपर की तरफ़ हम इस पर सिलाई लगा लेंगे। तो ये हमने लगा ली है सिलाई। अब रफ है जिसको हम सिंपल पट्टी से फिनिश कर लेंगे। सिलाई लगा के इसे फिनिश कर लीजिए। तो ये हमारा हो गया फिनिश। अब यहाँ पे ऊपर की तरफ़ टॉप स्टिच लगा लीजिए। तो अब मैं बताती हूँ कि आपको इस पट्टी को हमें जॉइन कैसे करना है और एक्स्ट्रा पट्टी को हमें कट कैसे करना है। तो ये ले लिया मैंने बॉर्डर वाला पीस, जिस पे मैंने पहले एक बॉर्डर वाला था, एक प्लेन वाला था और ये जो हमने अलग से पीस जॉइन किया है, इसे रखना है आपको सीधी तरफ़, अंदर की तरफ़, यहाँ पे पीछे की तरफ़। ये देखिए, कॉर्नर को इस तरीके से मिलाते हुए और हम इसे पिन अप कर लेंगे। तो मैं पिन अप करके दिखा देती हूँ आपको। यहाँ से सिलाई लगाना शुरू करेंगे, फिर हम इसे गोल घुमाते हुए सिलाई लगाएँगे और जितना भी एक्स्ट्रा होगा इस टाइम हम कट कर लेंगे। तो ये जो साइड वाली सिलाई है, ये हमारी कपड़े के ऊपर लगेगी तो सिलाई लगाना इजी होगा। क्योंकि कई बार कमेंट्स में मुझसे कहते हैं कि राउंड में उन्हें ज़िप लगाने में दिक्कत होती है तो आप इस तरीके से ज़िप लगा सकते हैं। तो इसमें हमारी ज़िप पे सिलाई नहीं लगेगी, कपड़े के ऊपर लगेगी, देखिए। तो ईज़िली आपका ये स्टिच हो जाएगा। तो ये हो गया हमारा सिलाई। तो पूरी सिलाई नहीं लगानी है आपको, थोड़ा सा साइड से छोड़ देना है और जितना एक्स्ट्रा है इस तरीके से आपको पहले कट कर लेना है। तो जितना भी एक्स्ट्रा आ रहा है देखिए मैंने कट कर लिया। तो आप भी इसी तरीके से अगर एक्स्ट्रा होती है पट्टी उसे कट कर सकते हैं। अब हमें इस पर सिलाई लगानी है। तो पहले हम ये जो हमारा ओपन है इसे हम सिलाई से क्लोज़ करेंगे। इस पर स्टिच लगा लीजिए। सिलाई लगाने के बाद रफ एजिस को सिंपल पट्टी से फिनिश कर लेंगे और उसके बाद जो हमारा थोड़ा सा नीचे की तरफ़ से ओपन है उसे हम क्लोज़ कर लेंगे। तो ये देखिए हमारी एक्स्ट्रा पट्टी भी कट हो गई और ये हमारा नीचे वाला पीस भी अटैच हो गया। अब हमारा ये बिल्कुल नाप के साथ परफेक्ट है तो हम इसमें दूसरे वाला पीस भी ज्वाइन कर लेते हैं। तो अब इसे हम यहाँ पे कॉर्नर पे रखते हुए चारों तरफ़ से चाहे तो आप पिन अप कर लीजिए, नहीं तो एक तरफ़ से सिलाई लगाना शुरू करते हुए पूरा राउंड में आप इसके सिलाई लगा लीजिए। क्योंकि हमने एक्स्ट्रा पट्टी पहले ही कट काट के नाप के कट कर लिया था, इसीलिए अभी हमारा बिल्कुल परफेक्ट आएगा।
ये देखिए, अब चारों तरफ हम इस पर सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरीके से लगाएंगे तो ज़िप लगाना भी इजी होगा और परफेक्ट आपका ये बिल्कुल बन जाएगा। तो ये देखिए मैंने सिलाई लगा ली। अब हमें क्या करना है, पूरा हमारा देखिए इस तरीके से बन गया। अब हमें रफ एजिस को फिनिश करना है। तो सिंपल स्ट्रेट पट्टी लेके जैसे हम पाइपिंग लगाते हैं उस तरीके से रफ एजिस को पूरा हम फिनिश कर लेंगे दोनों तरफ से। तो रफ एजिस हो गए हमारे फिनिश। तो बिल्कुल फिनिशिंग के साथ देखिए हमारा बैग बन गया। अब हम इसे कर लेते हैं सीधा और मैं आपको दिखाती हूँ इसकी फाइनल लुक। तो ये कर लिया मैंने बैग को सीधा। अब इसमें आप हैवी हैवी साड़ियाँ रखना चाहते हैं, सूट रखना चाहते हैं, लहंगा रखना चाहते हैं, कुछ भी स्टोर करने के लिए, ब्लैंकेट स्टोर करने के लिए आप इसे यूज़ कर सकते हैं। एक छोटा ब्लैंकेट भी इसमें ईजिली आ जाएगा आपका, जो सिंगल बेड का होता है। उसके बाद ज़िप को लगा दीजिए और देखिए हमारा प्यारा सा बैग बन के बिल्कुल रेडी हो गया है। तो आप भी इसी तरीके से कोई पुरानी साड़ी पड़ी है, कोई पुराना दुपट्टा पड़ा है चमकीला, वो इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत ही ईजी है देखिए इसे बनाना, बिल्कुल इजी तरीके से मैंने आपको बताया है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। जल्दी मिलते हैं नई वीडियो के साथ। Thank you.